पंचन गेट रास्ते में आम का एक घना पेड था अहां तेज दूप है थोड़ी देर उस पेड की च्छाओं में लिट जाता हूँ गिरिश पेड की ठंडी च्छाओं में सुस्ताने के लिए लेट गया उससे बहुत भूख लगी थी लेकिन खाना खरीदने के लिए पैसे नहीं थे उसने सोचा कि पेड पे लगे आमों से ही आज भूख में डालेता हूँ पड़ी भूख लगी है सोने से पहले कुछ आमी खा लेता हूँ जैसे ही उसने आम तोड़ने के लिए पत्थर उठाया उसे किसी की आवाज आई रुको, खृप्या पत्थर मत मारो गिरिश ने आसपास देखा वहाँ कोई इंसान नहीं था फिर उसी एक छोटी सी चिडिया दिखाए दी उसी यकिन नहीं हुआ कि ये चिडिया ही बूल रही है लेकिन तभी चिडिया फिर से बोली अगर तुम पत्थर फेकोगे तो मेरा गोसला तूट जाएगा मुझे बड़ी भूक लगी है इसलिए आम खाना चाहता था लेकिन कोई बात नहीं तुम डरो मत, मैं पत्थर नहीं मारूंगा कुछ और इंदजाम कर लूँगा गिरिश की दयालूता देखकर वो बोली तुम कितने दयालू हो दो मिनट रुको, मैं अब ही आई चिडिया उड़ी और कहीं चली गई कुछ ही देर में लोटी उसके मुँ में एक चमकता मोती था उसने वो मोती गिरिश को दे दिया और बोली इस मोती को बाजार में बेचोगे तो तुम्हें अच्छे पैसे मिल जाएंगे फिर उन पैसों से तुम्हें जो मन करें तुम खा लेना धन्यवाद प्यारी चिडिया इससे मेरा आज के खाने का काम तो हो ही जाएगा आज ही नहीं मैं तुम्हें रोज एक मोती दे दिया करूंगी बदले में तुम आने जाने वालों से मेरे घुसली की रक्षा कर देना चिडिया का प्रस्ताव सुनके गिरिश खुशी-खुशी राजी हो गया गाउव में जाकर वो मोती उसने एक लाला को दिया और बदले में कुछ पैसे ले लिए उन पैसों से उसने भर पेट खाना खाया अब गिरिश रोज उस पेड के नीचे जाता और आने जाने वाले लोगों को पत्थर मारने से मना करता और गोंसले की रखवाली करता चिडिया उसे रोज एक मोती दे देती गिरिश रोज मोती लाला को देखे खाने के लिए पैसों का इंतजाम कर लेता वो मोती नायाब थे एक दिन लाला ने सोचा जरूर इस लड़के के पास कोई खजाना है मुझे छुपके इसका पीछा करना चाहिए लाला ने गिरिश का पीछा किया उसने सब देख लिया तो ये बात है खजाना इस चिडिया के पास है कल मैं इस चिडिया का पीछा करूँगा अगले दिन लाला ने चिडिया का पीछा किया लाला चिडिया के पीछे-पीछे भागता है उसने देखा कि चिडिया दूसरी एक पेड के कोतर में जाती है और वहां से मोती लेके आती है ओ, तो यहां है खजाना चिडिया के जाने के बाद लाला उसी पेड के पास गया और उसने मूती निकालने के लिए कोतर में हाथ डाला लेकिन ये क्या? कुछी पलों में लाला चिल्लाती हुए भागा अरे कोई बचाओ, मुझे साप ने काट लिया, कोई बचाओ रे दरसल उस कोतर में चिडिया का एक मित्र नागराज रहता था वो ही उसी रोज मूती लाके दिया करता था वहाँ कोई खजाना नहीं था लाला को चिल्लाते देख गिरिश दोड के पहुँचा और उसने तुरंट एक जड़ी भूटी वाले पेड़ की पत्यां तोड़के लाला के हाथ पे मसल दी लाला जी, ये लगा लीजिए, इससे आप तुरंट ठीक हो जाएंगे जहर सूक गया, और लाला बच गया लाला ने गिरिश को पूरी बात बताई और उससे माफी मांगी मुझे माफ कर दो, मैंने लालच में आकर तुम्हारा पीचा किया और मुसीबत में फंस गया कोई बात नहीं लाला जी, आपकी जान बच गई, मेरे लिए ये सबसे जरूरी है तुम कितने अच्छे हो, आज से तुम मेरे ही घर चलो और मेरे ही साथ रहो उसके बाद लाला ने गिरिश को अपने ही यहां काम पे रख लिया और उसकी लालन-पालन की जिम्मेदारी अपने उपर ले ली गिरिश के दया भाव ने उसकी सारी समस्याइं तूर कर दी और वहीं लाला को भी लालच नहीं करने का सबक मिल गया